ओम शांति। 22 जुलाई 2020 आज की मुरली में बाप दादा ने बोला है, पहले प्रश्न सुन लेते हैं, जहां बाबा पूछते हैं कि जो अपने आप को बेहद का पाठधारी समझकर चलते हैं उनकी निशानी सुनाओ। जो अपने आप को बेहद का पाठधारी समझकर चलते हैं, बाबा कह रहे हैं उनकी निशानी सुनाओ। तो आज बाप दादा बोले, पहले पहले बाप बच्चों को सावधानी देते हैं। यहाँ बैठे हो तो अपने को आत्मा समझ बाप के आगे बैठे हो, ये भी बुद्धि में लाओ कि हम बाप के आगे भी बैठे हैं और टीचर के भी आगे बैठे हैं। नंबर वन बात क्या है कि हम आत्मा हैं, बाप भी आत्मा है, टीचर भी आत्मा है, गुरु भी आत्मा है, एक ही है ना। ये नई बात है जो तुम सुनते हो। तुम क्या कहेंगे कि बाबा हम तो कल्प कल्प ये सुनते हैं, तो बुद्धि में ये याद रहे ना, बाप पढ़ाते हैं, हम आत्मा इन ऑर्गन्स द्वारा सुनती हैं, ये ज्ञान इस समय ही तुम बच्चों को मिलता है ऊंचते ऊंच भगवान के द्वारा। तो वो सभी आत्माओं का बाप है जो वर्षा देते हैं, तो क्या ज्ञान देते हैं? सबकी सदगति करनी है, यानी घर ले जाते हैं। कितनों को ले जाएंगे ये सब तुम जानते हो। मच्छरों सदृश्य सभी आत्माओं को तो जाना है ना। सतयुग में एक ही धर्म, पवित्रता, सुख शांति सब रहता है। तो तुम बच्चों को चित्र पर समझाना बहुत सहज है। बच्चे भी नक्शे पर समझ जाते हैं ना, इंग्लैंड है, ये ये है, फिर वो याद पड़ जाता है। जैसे मैप देखते हैं तो मैप क्या होता है, बुद्धि में छपता है, है ना। कोई भी चीज हमारा ब्रेन, ह्यूमन ब्रेन या कह लीजिए ह्यूमन माइंड, पिक्टोरियल फॉर्म में यानी चित्रों के फॉर्म में ज्यादा अच्छे से अंदर ले पाता है। इसी साइकोलॉजी को बाबा इस्तेमाल करने के लिए बार बार क्या कहते हैं, चित्रों पर समझाना सहज है, चित्रों पर समझाना सहज है। बाबा कहते हैं ऐसा है ना, तो एक एक स्टूडेंट को समझाना होता है। महिमा भी एक की है, शिवाय नमः, ऊंचते ऊंच भगवान रचता बाप घर का बड़ा होता है, तो वो हद के होते हैं। फिर ये हैं सारे बेहद के घर का बाप, ये फिर टीचर भी हैं, तुमको पढ़ाते हैं, तो तुम बच्चों को बहुत खुशी रहनी चाहिए। तुम स्टूडेंट भी रॉयल हो ना, तो बाप कहते हैं मैं साधारण तन में आता हूँ, प्रजापिता ब्रह्मा भी जरूर यहाँ चाहिए, उन बगैर काम कैसे चल सकता है, और जरूर बुजुर्ग ही चाहिए। क्यों? क्योंकि एडॉप्टेड है ना, तो बुजुर्ग चाहिए। कृष्ण तो बच्चे बच्चे बोल ना सके, बुजुर्ग शोभता है। अब बाबा मान लीजिए किसी 15 इयर्स के बॉडी में आते, तो वो अगर किसी माता को बच्चे बच्चे बोलते, तो बाबा एक प्रैक्टिकल बात कह रहे हैं कि वो शुरू शुरू में इतना इफेक्टिव नहीं लगता, इसीलिए अनुभवी तन की आवश्यकता थी।
फिर देखा जाए तो जब ज्ञान हो गया, ज्ञान की स्टैब्लिशमेंट हो गई, तो मम्मा was just 21 years age. जब ज्ञान में आए थे तब तो 16 साल के थे, but everybody use to call her mamma. तो यही बाबा समझा रहे हैं कि शुरू शुरू में ऐसे किसी बच्चे के शरीर में आते तो अगर वो शरीर से हम बच्चे बच्चे कहते तो वो चीज इतनी इफेक्टिव नहीं होती। बाबा कहते हैं बच्चे को थोड़े कोई बाबा कहेंगे, तो बच्चों को भी बुद्धि में आना चाहिए हम किसके आगे बैठे हैं, अंदर में खुशी होनी चाहिए। स्टूडेंट कहाँ भी बैठे होंगे उनकी बुद्धि में बाप भी याद आता है, टीचर भी याद पड़ता है, तो उनको तो बाप और टीचर अलग अलग है ना, तुम्हारा तो एक ही बाप, टीचर और गुरु है। ये बाबा भी तो स्टूडेंट है, ब्रह्मा बाबा पढ़ रहे हैं, सिर्फ लोन पर रथ दिया हुआ है और कोई फर्क नहीं है। बाकी तुम्हारे मुआफिक ही हैं, इनकी आत्मा भी यही समझती है जो तुम समझते हो। बलिहारी है ही एक की, उनको ही प्रभु ईश्वर कहते हैं। ये भी क्या कहते हैं कि अपने को आत्मा समझ एक परमात्मा को याद करो, बाकी सब सूक्ष्म व स्थूल देहधारियों को बिल्कुल भूल जाओ। तुम शांतिधाम के रहने वाले हो ना, तुम हो बेहद के पाठधारी। ये बातें और कोई नहीं जानते, दुनिया भर में किसको पता नहीं है। यहाँ जो आते हैं वो समझते जाते हैं और बाप की सर्विस में आते जाते हैं। ईश्वरीय खिदमतगार ठहरे ना, तो बाप भी आए हैं खिदमत करने, पतितों को पावन बनाने की खिदमत करते हैं। राज्य गंवाकर फिर जब दुखी होते हैं तो बाप को बुलाते हैं, जिसने राज्य दिया उनको ही बुलाएंगे ना। तो तुम बच्चे जानते हो बाप सुखधाम का मालिक बनाने आए हैं, दुनिया में ये किसको पता नहीं है। तो सब हैं तो भारतवासी ना, एक ही धर्म के हैं, यही तो मुख्य धर्म है ना। सो जरूर जब न हो तब तो बाप आकर स्थापन करें। तो बच्चे समझते हैं भगवान जिसको सारी दुनिया अल्लाह गॉड कहकर पुकारती है, वो यहाँ ड्रामा अनुसार कल्प पहले मुआफिक आए हैं। ये है गीता का एपिसोड जिसमें बाप आकर स्थापना करते हैं और गाया भी क्या जाता है, ब्रह्मा और देवी देवता, है ना। तो क्षत्रिय तो नहीं कहते, ब्राह्मण देवी देवताए नमः कहते हैं, क्योंकि क्षत्रिय तो फिर दो कला कम हो गए ना। स्वर्ग तो कहा ही जाता है, लेकिन नई दुनिया को, त्रेता को नई दुनिया थोड़ी कहेंगे। पहले पहले सतयुग में है एकदम नई दुनिया, है ना, ब्रांड न्यू। ये है पुराने तो पुरानी दुनिया, फिर नए ते नई दुनिया में जाएंगे। कोई ब्रांडेड कपड़ा खरीदा, बिल्कुल शोरूम से नया नया, पहली बार पहना है ना, दूसरी बार पहना, वो इफेक्ट तीसरी या चौथी और पांचवी बार पहनने में नहीं आएगा।
है वो उसी ब्रांड का, है उतना ही कॉस्टली, उसकी वैल्यू अभी भी उतनी ही है, लेकिन वो नयापन खत्म हो गया। बाबा यही कह रहे हैं कि जो बिल्कुल नई दुनिया है ना, जो हर तरीके से बिल्कुल ब्रांड न्यू है, that is Satyug, that is heaven, वहां पर देवी देवता रहते हैं। तो बाबा कहते हैं पहले पहले सतयुग में है एकदम नई दुनिया, ये है पुराने ते पुरानी दुनिया। फिर नए ते नई दुनिया में जाएंगे तो हम अब उस दुनिया में जाते हैं, तब तो बच्चे कहते हैं हम नर से नारायण बनते हैं। कथा भी हम सत्य नारायण की सुनते हैं, प्रिंस बनने की कथा नहीं कहते, सत्य नारायण की कथा कहते हैं ना। तो वो नारायण को अलग समझते हैं, परंतु नारायण की कोई जीवन कहानी तो है नहीं, ज्ञान की बातें तो बहुत है ना, इसलिए सात रोज दिए जाते हैं, सात रोज भट्टी में रहना पड़े, परंतु ऐसे भी नहीं कि यहाँ भट्टी में रहना है, ऐसे तो फिर भट्टी का बहाना करके बहुत ढेर आ जाएंगे। पढ़ाई सवेरे और शाम की होती है ना, तो दोपहर में वायुमंडल ठीक नहीं रहता, रात्रि का भी दस से बारह समय तो बिल्कुल खराब टाइम है। यहाँ तुम बच्चों को भी मेहनत करनी है, याद में रहे सतो प्रधान बनने की। वहां तो सारा दिन काम धंधे में रहते हो ना, ऐसे भी बहुत होते हैं जो धंधा धोरी करते फिर पढ़ते भी हैं जास्ती अच्छी नौकरी करने के लिए। तो यहाँ भी तुम पढ़ते हो तो टीचर को याद करना पड़े जो पढ़ाते हैं। अच्छा, टीचर समझकर ही याद करो तो भी तीनों इकट्ठे याद आ जाएंगे, बाप टीचर गुरु तुम्हारे लिए बहुत सहज है ना, तो झट से याद आना चाहिए। ये हमारा बाबा भी है, टीचर भी है और गुरु भी है। ऊंचते ऊंच बाप है जिससे हम स्वर्ग का वर्षा ले रहे हैं, तो हम स्वर्ग में जरूर जाएंगे, स्वर्ग की स्थापना जरूर होनी है। तुम पुरुषार्थ सिर्फ करते हो ऊंच पद पाने के लिए, तो ये भी आवाज फैलता रहेगा क्या कि मनुष्य को भी पता पड़ेगा, है ना, क्या कि बाबा आते हैं। तीनों जो संबंध है मुख, वो बाबा के साथ है। बाबा कहते हैं तुम ब्राह्मणों का अलौकिक धर्म है ना, श्रीमत पर अलौकिक सेवा में तत्पर रहना, तो ये भी मनुष्यों को पता पड़ जाएगा कि तुम श्रीमत पर कितना ऊंच काम कर रहे हो। तुम्हारे जैसी अलौकिक सर्विस कोई कर ना सके, तुम ब्राह्मण धर्म वाले ही ऐसा कर्म करते हो, तो ऐसे कर्म में लग जाना चाहिए, इसमें ही बिजी रहना चाहिए। बाप भी बिजी रहते हैं ना, तो तुम राजधानी स्थापन कर रहे हो, वो तो पंचायत मिलकर सिर्फ पालना करती रहती है। यहाँ तुम गुप्त वेश में क्या कर रहे हो? तुम तो incognito unknown warriors non violence हो ना, तो इनका अर्थ भी कोई नहीं समझते हैं। तुम हो डबल अहिंसक सेना, बड़ी हिंसा तो ये विकार की है ना जो पतित बनाती है, इनको ही जीतना है। भगवानुवाच क्या है? काम महाशत्रु है, इन पर जीत पाने से तुम जगत जीत बनेंगे। तो ये लक्ष्मी नारायण जगत जीत है ना, भारत जगत जीत था, ये विश्व के मालिक कैसे बने ये भी बाहर वाले नहीं समझ सकते।
इस समझने में बड़ी विशाल बुद्धि चाहिए। बड़े बड़े इम्तिहान पढ़ने वालों की विशाल बुद्धि होती है ना। तो तुम श्रीमत पर अपना राज्य स्थापन करते हो। तुम किसको भी समझा सकते हो कि विश्व में शांति थी ना, और कोई राज्य नहीं था, स्वर्ग में शांति हो ना सके, है ना। बाबा कह रहे हैं स्वर्ग में शांति हो ना सके। बहिश्त को क्या कहते हैं? गार्डन ऑफ अल्लाह। हालांकि यहां पर लिख दिया है कि स्वर्ग में शांति हो ना सके, है ना। होना ये चाहिए कि स्वर्ग में अशांति हो ना सके या इस दुनिया में शांति हो ना सके। ये थोड़ी सी मिसप्रिंटिंग है कि विश्व में शांति थी और कोई राज्य नहीं था। हालांकि they have written स्वर्ग में शांति हो ना सके, बट it should be यहां इस दुनिया में शांति हो ना सके और स्वर्ग में अशांति नहीं हो सकती। बहिश्त को तो कहते ही है गार्डन ऑफ अल्लाह, सिर्फ बगीचा थोड़ी ही होगा, मनुष्य भी चाहिए ना। तो अभी तुम बच्चे जानते हो हम बहिश्त के मालिक बन रहे हैं। तुम बच्चों को कितना नशा रहना चाहिए और ऊंच ख्यालात होने चाहिए। तुम बाहर के कोई भी सुख को नहीं चाहते। इस समय तुमको बिल्कुल सिंपल रहना है। तो अभी तुम ससुर घर जाते हो ना, ये है पियर घर। यहाँ तुम्हें डबल पिता मिले हैं, एक निराकार ऊंचते ऊंच, दूसरा फिर वो साकार, वो भी ऊंचते ऊंच। तो अभी तुम ससुर घर विष्णुपुरी में जाते हो, उनको कृष्णपुरी नहीं कहेंगे। बच्चे की पुरी नहीं होती ना, विष्णुपुरी अर्थात लक्ष्मी नारायण की पुरी। तुम्हारा है राजयोग, तो जरूर नर से नारायण बनेंगे। तुम बच्चे हो सच्चे सच्चे खुदाई खिदमतगार। बाबा सच्चा खुदाई खिदमतगार उसे कहते हैं जो कम से कम आठ घंटा आत्म अभिमानी रहने का पुरुषार्थ करते हैं। कोई कर्म बंधन न रहे तब खिदमतगार बन सकते हो और कर्मातीत अवस्था हो सकती है। नर से नारायण बनना है तो कर्मातीत अवस्था जरूर चाहिए ना। कर्म बंधन होगा तो सजा खानी पड़ेगी। तो बच्चे खुद समझते हैं याद की मेहनत बड़ी कड़ी है, युक्ति बहुत सहज है, सिर्फ बाप को याद करना है। भारत का प्राचीन योग मशहूर है, योग के लिए ही नॉलेज है जो बाप आकर सिखलाते हैं। कृष्ण कोई योग थोड़े सिखलाते हैं। कृष्ण को फिर सुदर्शन चक्र दे दिया तो वो भी चित्र कितना रॉन्ग है। अभी तुमको कोई चित्र आदि भी याद नहीं करना, सब कुछ भूल जाओ, कोई में बुद्धि मत जाए, लाइन बिल्कुल क्लियर चाहिए। ये है पढ़ाई का समय, दुनिया को भूल अपने को आत्मा समझ और बाप को याद करना है, तभी पाप नाश होंगे। बाप कहते हैं पहले पहले तुम अशरीरी आए थे, फिर तुमको जाना है, तुम ऑलराउंडर हो। ये होते हैं हद के एक्टर्स और तुम हो बेहद के। तो अभी तुम समझते हो हमने अनेक बार पार्ट बजाया है, अनेक बार तुम बेहद के मालिक बनते हो तो इस बेहद के नाटक में फिर छोटे छोटे नाटक भी अनेक बार चलते रहते हैं। सतयुग से कलयुग तक जो हुआ वो रिपीट होता रहता है। ऊपर से लेकर अंत तक तुम्हारी बुद्धि है, मूल वतन, सूक्ष्म वतन और सृष्टि का पा, बस और कोई धाम से तुम्हारा काम देखो नहीं है। तुम्हारा धर्म बहुत सुख देने वाला है। उनका जब समय आएगा तब वो आएंगे, नंबरवार जैसे जैसे आए हैं ऐसे फिर हो जाएगा। हम और धर्म का क्या वर्णन करेंगे? तुमको सिर्फ एक बाप की याद रहनी है। चित्र आदि ये सब भूलकर एक बाप को याद करो। ब्रह्मा विष्णु शंकर को भी बाबा कहते हैं नहीं याद करना है, सिर्फ एक को याद करो। वो समझते हैं परमात्मा लिंग है। अब लिंग समान कोई चीज कैसे हो सकती है? वो भला ज्ञान कैसे सुनाएंगे? क्या प्रेरणा से कोई लाउड स्पीकर रखेंगे <laughs> जो तुम सुनेंगे? प्रेरणा से तो कुछ नहीं हो सकता ना। ऐसे नहीं कि शंकर को प्रेरते हैं। ये सब ड्रामा में पहले से ही नोंद है। विनाश तो होने का है ना। जैसे तुम आत्माएं शरीर द्वारा बात करती हो, वैसे परमात्मा भी तुम बच्चों से बात करते हैं। उनका पाठ ही दिव्य अलौकिक है। पतितों को पावन बनाने वाला एक ही है। कहते हैं मेरा पाठ सबसे न्यारा है। कल्प कल्प जो आए होंगे वो आते रहेंगे। जो कुछ भी पास्ट हुआ ड्रामा, इसमें जरा भी फर्क नहीं है। फिर पुरुषार्थ का ख्याल रखना है। ऐसे नहीं ड्रामा अनुसार हमारा कम पुरुषार्थ चलता है, फिर तो पद भी बहुत कम हो पड़ेगा ना। पुरुषार्थ को तेज करना चाहिए, ड्रामा पर छोड़ नहीं देना। अपने चार्ट को देखते रहो, बढ़ाते रहो, नोट रखो, हमारा चार्ट बढ़ता जाता है, कम तो नहीं हो रहा। बहुत खबरदारी चाहिए। यहाँ तुम्हारा है ब्राह्मणों का संग, बाहर में सभी कुसंग हैं, वो सभी उल्टा सुनाते हैं। अब बाप तुमको कुसंग से निकालते हैं। मनुष्यों ने कुसंग में आकर अपना रहन सहन, अपनी बाबा कह रहे हैं जो पहरवाइश है, मतलब मतलब जो एक पालना होती है ना बचपन से, वो सब कुछ बदल दिया, देश वेश ही बदल दिया। ये भी जैसे अपने धर्म की इंसल्ट कर दी। देखो कैसे कैसे बाल बनाते हैं, देह अभिमान हो जाता है ना, सौ डेढ़ सौ रुपया देते हैं सिर्फ बाल बनाने के लिए। इसको कहा जाता है अति देह अभिमान। वो फिर कभी ज्ञान नहीं उठा पाएंगे। बाबा कहते हैं बिल्कुल सिंपल बनो, ऊंची साड़ी पहनने से भी देह अभिमान आता है। देह अभिमान तोड़ने के लिए सब हल्का कर देना चाहिए। अच्छी चीज देह अभिमान में लाती है। तुम इस समय वनवाह में हो, हर चीज से मुंह हटाना है, बहुत साधारण रहना है। शादी आदि में भल रंगीन कपड़े आदि पहनकर जाना, तोड़ निभाने अर्थ, फिर घर में आकर उतार देना। तुमको वाणी से परे जाना है। वानप्रस्थी सफेद पोश में होते हैं। तुम एक एक छोटे बड़े सब वानप्रस्थी हो। छोटे बच्चों को भी शिव बाबा की ही याद दिलानी है, इसमें ही कल्याण है। बस हमको अभी जाना है शिव बाबा के पास। अच्छा, मीठे मीठे सिकिलधे बच्चों प्रति मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादा को याद प्यार, गुड मॉर्निंग और नमस्ते नमस्ते। तो AAJ KI MURLI का सार देखिए मीठे बच्चे, बहुत रॉयल स्टूडेंट हो तुम, तुम्हें बाप टीचर और सतगुरु की याद में रहना है, अलौकिक खिदमत करनी है। प्रश्न है जो अपने आप को बेहद का पाठधारी समझकर चलते हैं उनकी निशानी सुनाऊं। तो उनकी बुद्धि में कोई भी सूक्ष्म व स्थूल देहधारी की याद नहीं होगी। वो एक बाप को और शांति धाम घर को याद करते रहेंगे क्योंकि बलिहारी एक की है। जैसे बाप सारी दुनिया की खिदमत करते हैं, पतितों को पावन बनाते हैं, ऐसे बच्चे भी बाप समान खिदमतगार बन जाते हैं। और धारणा के लिए मुख्य सार में देखिए बाबा ने कहा, सदा ध्यान रहे कि हमारी कोई भी चलन देह अभिमान वाली ना हो। बहुत सिंपल रहना है, किसी भी चीज में ममत्व नहीं रखना, कुसंग से अपनी संभाल रखो, याद की मेहनत से सर्व कर्म बंधनों को तोड़ कर्मातीत बनना है। कम से कम आठ घंटा आत्माभिमानी रह, सच्चा सच्चा खुदाई खिदमतगार बनना है। वरदान है बंधन मुक्त जीवन मुक्त भव। वो होगा सदा बेहद की स्थिति में स्थित रहने वाले बंधन मुक्त जीवन मुक्त भव। बाबा कहता देह अभिमान हद की स्थिति है और देही अभिमानी बनना यह है बेहद की स्थिति। देह में आने से अनेक कर्म के बंधनों में हद में आना पड़ता है, लेकिन जब देही बन जाते हो तो ये सब बंधन खत्म हो जाते हैं। जैसे कहा जाता बंधन मुक्त ही जीवन मुक्त है, ऐसे जो बेहद की स्थिति में स्थित रहते हैं वो दुनिया के वायुमंडल वाइब्रेशन, तमोगुणी वृत्तियां, माया के वार, इन सबसे मुक्त हो जाते हैं। इसको ही कहा जाता है जीवन मुक्त स्थिति, जिसका अनुभव संगम युग पर करना है। स्लोगन है, निश्चय बुद्धि की निशानी है निश्चित विजयी और निश्चिंत, उनके पास व्यर्थ नहीं आ सकता। ओम शांति।